आपसे फिर मिलने का मौका मिल रहा है आज हम एक बड़े ही सेंस्टिव टॉपिक पर बात करेंगे हमारे पास पेशिंट आते हैं उनका हम ट्रीटमेंट करते हैं और वो ठीक हो के जाते हैं लेकिन एक ऐसी पहेली है जो हम हम बहुत बार सोचने हैं जिसके बारे में कि सेंट पेशिंट, सिमिलर टाइपस ओडिजीज, सेंट सर्जन उनका एक ही ऑपरेशन सबका होता है वही बाद में फॉल आप होता है वही मेडिसन्स दी जाती है लेकिन फिर भी कुछ पेशन्स बिलकुल ठीक हो गए जाते हैं कुछ पेशन्स कभी सेटिसफाइड नहीं होते हैं ऐसा क्यों? अगर हम यह कहें कि यह सिर्फ किस्मत की बात है तो साइनटिफिकली यह बात जिस्टिफाइड नहीं है कुछ पेशन्स बहुत खुश होते हैं सालों साल याद रखते हैं कुछ पेशन्स की सेजरिय बहुत अच्छी होती है फिर भी उनको कुछने कुछ कम्प्लेयंट से रहती हैं आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे तो क्योंकि हम इतने हजारों पेशन्ट देखते हैं और उनके रिजल्ट हम उनकी फैमिली से बात में भी कनेक्टेड रहते हैं तो हमें लगता है कि कहीं ने कहीं पेशन्ट का जो मेंटल मेकप है जो patient की psychology है उसका भी एक role रहता है result में ये बात हम समझ सकते हैं कि patient को pain है और orthopedics में अगर हम fracture को छोड़ दें अगर हम hip और knee replacement की या spine की बातें करें तो patient हमारे पास generally सालों परिशान होने के बाद आता है तो एक इनसान जिसको 24 hour pain है वो कोई moments नहीं कर सकता है या उसकी moments restricted है वो physically dependent है अपनी family के उपर तो ये बिलकुल जाहिर सी बात है कि वो mentally up to the mark नहीं होगा कुछ ने कुछ एक depression का element या एक anxiety का element भी जाता है दूसरा कारम होता है कि ये patient definitely सोचते हैं जब family में बात discuss होती है कि they become a financial burden on the family उनको लगता है कि मेरा operation होगा उसमें खर्चा होगा family की जो future plans होती है उनको कोई घर खरीबना है गाड़ी खरीबनी है बच्चे की education है वो सब जिचे रुक जाती है और सब लोग patient को अगर मिलने भी जाना है डॉक्टर को visit भी करना है तो पूरी family के members गाड़ी लेकर उनके साथ जा रहे है उनका time भी invest होता है तो ये भी कहीं न कहीं patient के दिमाग पर ये करता है part बहुत सारे patients आस पास की बातें सुनते हैं ऐसे लोगों से बात हो जाती है उनकी जो किसी वज़य से negatively inclined है जिनके results अच्छे नहीं रहे हैं तो वो कहते हैं कभी operation मत कराना operation के बादा पहले से भी खराब हो जाओगी तो ये चीजें भी सोचने की है और worst हमारे पास कुछ patient ऐसे भी हाते हैं जिनकी पहले operation हो चुका है जो कि fail हो गया ऐसे patient emotionally emotionally, financially, पूरी तरह drained होते हैं तो इसमें हम क्या मदद कर सकते हैं patient की इसमें हमारा भी role है means the medical team, the surgical team and family का भी role है family को क्योंकि देखिए family patient के साथ ज़्यादा वक्त गजारती है patient doctor से मिलने आता है तो maximum 15 minutes, half an hour इतनी देर हम बात कर पाते हैं समझा सकते है patient को लेकिन family उनके पास सारा दिन रहती 24 hours तो family के जो close members है उनका role है कि उनको patient को boost करना है उसका morale boost करना है उनको बार-बार समझाना है कि ऐसा कुछ नहीं है आप ठीक हो जाएंगे family support की बहुत जरूरत है दूसरा family को research करके समझ के alert होके ढूंडना है उस right surgeon को जो कि उस बिमारी का specialist है ऐसा नहों कि हम अपना पैसा भी लगा रहे हैं वक्त भी लगा रहे हैं patient की surgery भी करा रहे हैं और result ना मिले तो ये family के duty है कि वो ठीक जगह पे पहुँचे as a surgeon मेरा और मेरी टीम का फर्ज है सबसे पहला कि हम patient को time दे जब patient हमारे पास परिशान होके आता है तो कई बार वो बोलना चाहता है वो अपनी problem बताना चाहता है not only the disease part but also emotionally वो कितना disturbed है patient तो कई बार क्या होता है हमारी भी गलती होती है हम जल्दी में होता है या ज़्यादा patients होता है रश होता है तो हम patient को उतना time नहीं देपा I accept that लेकिन हमी time देना चाहिए patient की बात सुनने चाहिए ये एक बहुत बड़ा relieving factor होता है patient की कि कोई उसकी बात सुने क्योंकि घर में सब लोग वही बात से सुनसुन के रोज कई बार ऊप जाते हैं बोर हो जाते हैं उसकी बात नहीं सुनते हैं दूसरा अगर patient को को disease है तो ये हमारे duty है को इसको disease के बारे में detail में बताया जाए उसको बताया जाए कि ये ला-इलाज बिमारी नहीं है mostly बिमारियों का बहुत अच्छा इलाज है अगर हम कोई operation प्लान कर रहे है तो हमें model से, videos से या दूसरे patients का example देगे patient को पूरा detail में समझाना चाहिए कि ये operation होने जा रहा है इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है patient को अच्छे से honestly follow up के बारे में बताना चाहिए कि आप इतने दिन में बैट पाएंगे इतने दिन में चल पाएंगे इतने दिन में आप office जा सकते हैं क्योंकि patient के मन में confusion रहता है कि मेरा operation तो हो रहा है पर मेरा आगे क्या होगा क्योंकि बहुत सारे लोग job करते हैं फैमिली उनके ओपर dependent होती है they are the earning members और ऐसा नहीं है कि patient एक ही बार में सारी बाते समझ जाएगा अगर हमें जरुरत है तो हम patient को बार बार different sessions में समझाते हैं हम दुबारा बलाते हैं पहली बार थोड़ा से बहुत ही समरी में बात करते हैं patient को booklet देते हैं घर पे पढ़ने के लिए patient फिर अगली बार आता है तो वो और further questions लेके आता है तो हमें कभी भी ये नहीं लगना चाहिए कि ये क्या सवाल पूछ रहे हैं मेरे लिए वो एक रोज का सवाल है रोटीन सवाल है लेकि patient के लिए तो उसकी life है उसके पास एक ही chance है ठीक होने के लिए तो हमें patient को समझाना चाहिए कि वो क्या operation करने चाहरे है उसके बारे में details में बात करनी चाहिए क्योंकि patient कभी ने कभी ये जरूर सोचता है कि ये मेरे साथ क्यों है बाकी लोगों के साथ क्यों है उस मेरी उमर के बाकी लोग तो बहुत अच्छे से अपना काम करनी है तो हमें patient को उस negative mindset से बाहर निकालना है बार बार उससे बात करनी है उसको समझाना है कि ये होना है और आप ठीक हो सकते हैं जब तक हम patient की negativity को positivity में convert नहीं करते हैं मेरी सला, मेरा message तो यही है कि तब तक ना तो surgeon को operation करना चाहिए और ना family को surgery के लिए हाँ बोलना चाहिए क्योंकि अगर patient negative mindset के साथ आता है हमारे पास तो हमने बहुत बार देखा है कि patients को बाद में किसी ने किसी तरह से complaints रहती है अच्छी साजी होने के बाद भी वो satisfied नहीं रहते हैं तो उसमें family और surgeon सबी सफर करते हैं in spite of the fact की हमने अच्छा काम की है Thank you very much